मेरे नाव मांसु यादाव है और मैं क्लास 10th स्टुडेंट हूँ और मैं भी स्कूर से आ रहा हूँ जैसा कि आप में देख सकते हैं तो अब ही आम स्कूर से हैं ताथ इस वीडियो में हम लोग जानने वाले हैं तो सबसे पहले में बताऊंगा कि हर सब्सक्राइब मेरे कितने माक्स आए हैं पिर इसके बात में बताऊंगा कि ओवरल कितना पर्चेंट आ है दोस्तों सबसे पहले बात करते हैं हिंदी का तो हिंदी में मेरे अच्छे माक्स आये थे मेरे 100 आउट आफ 95 आये अगर आपको विश्वास नहीं हो तो स्कीन पर आप प्रोग देख सकते हैं हिंदी का मेरे 95 माक्स आये फिर इंग्लिस में दोस्तों मेरा बहुत बुरा माक्स था इसके लिए छोड़िए फिर जो हो गया सो हो गया इसके लिए रिग्रेट नहीं करूंगा इंग्लिस में अच्छे माक्स आदा थी तो प्लास में भी रहिंक आ जाती छोड़िए फिर बताओंगा वी वीडियो कि लाज मेरे कितनी रहिंक आई है फिर कंप्यूटर में इंग्लिस में देख सकते हैं समयंटींश मार्क आया है यो जो वह पॉक्षण के मार्क हे है pakai 93 माक्स और इंग्लिस से अछले है और ठीक है 93 म 他ना द्सवा नहीं धागे कंप्यूटर के बार जो हमारा अग्ला सबजेक्ट है जैसे आपने देखा है हिंदी में 95 पाया है इंग्लिश में 76 और कंप्यूटर में 93 फिर हम बढ़ते हैं सेस्टी की तरफ तेस्टी में हमारे 90 marks वह भी ठीक है और सेस्टी 90 marks के बाद जब हम देखते हैं साइंस में 90 marks आया है और जब तो आपने मेरा जो marks है वो पर subject देख लिया और मैं बता दे रहा हूं इस मार को calculate करेंगे तो आएगा 444 माक आउट आप 600 जो के बंगते हैं 90 परचेंट हाँ दोस्तों 90.67 मतलब कि मैं और 90 प्लस लाने का target complete होता है और मैं 90 परचेंट लाता हूं लेकिन आगर आप लोग पूछ रहे हैं कितनी आई है मेरी क्लास में sorry to say that लेकिन मेरी कोई भी 141st 2nd 3rd में से कोई भी rank नहीं आई है लेकिन हमारी स्कूल में सेक्शन होते हैं तो मेरे सेक्शन में 2nd rank आई है जो फर्स्ट आया उसका 91 पर आसा करता हूं आप कोई वीडियो पसांद आई होगी और आप लोग मेरे माक्स देखे होंगे और मेरे माक्स कम आई इसके लिए sorry तो thank you take care bye bye